सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम। नवमांश चक्र के इस सूत्र में, श्रृंखला में आइए हम प्रवेश करते हैं। मंगल आपके किस नवांश में बैठा है वह देखते हैं। मंगल नवमांश चक्र में आपको देखना है, जन्म कुंडली में नहीं देखना। और एक बात बता दूं, जन्म कुंडली के द्वारा ही आप उपाय कर सकते हैं। नवमांश चक्र के मुताबिक आपको उपाय नहीं करना चाहिए, कोई लाभ नहीं होगा, सिर्फ आपको फलादेश देखना है। नवमांश चक्र में कोई ग्रह तब जागृत होता है जब जातक की आयु का मोड़ द्वितीय स्तर का होता है, मतलब 25 वर्ष के बाद, 30 वर्ष के बाद, अथवा जब वो दशा आती है तब। ठीक है, तो हम सबसे पहले हम देखेंगे सूर्य के नवांश में मंगल को। अगर आपकी जन्म कुंडली का मंगल नवमांश चक्र में, नवमांश के सिंह राशि में बैठा हो तो आपके ऊपर उसका क्या प्रतिफल होगा। द्वितीय अवस्था में जब आपकी मंगल की दशा आए तब विशेष ध्यान रखना। यदि सिंह राशि में सूर्य के नवांश में मंगल बैठे होंगे तो मंगल चूंकि क्रूर ग्रह हैं और सूर्य को भी क्रूर ग्रह कहा गया है। अध्यात्म के यहां पर आवश्यकता नहीं है, यहां ग्रहों की गणना की चर्चा हो रही है। बाकी तो सूर्य आत्मा है, जगत की आत्मा है, चक्षु है। तो सूर्य संसार को प्रकाशित करने वाले प्राण हैं और सविता देव कहा जाता है। परंतु यहां ग्रहों की गणना में जो हमारा आदि भौतिक प्रसंग है वो समझना है। सूर्य उग्र स्वभाव, मंगल उग्र स्वभाव। यदि सिंह के नवमांश में आपके मंगल बैठे होंगे तो आपके स्वभाव में दूसरे पार्ट ऑफ लाइफ में स्वार्थ हो जाएगा, आपके अंदर बुरी संगति हो जाएगी, आपको जीवन में मंगल आपके स्वभाव के कारण दुखी करेंगे, कपट करने का स्वभाव बन जाएगा आपका, अगर सिंह यानी सूर्य के नवमांश में मंगल होंगे तब। और हृदय रोग आदि से आपको परेशानी सेकंड पार्ट ऑफ लाइफ में रहेगी। आज मैंने चार्ट नहीं दिखाया है, आपको समझना होगा आपकी जन्म कुंडली में नवांश चक्र में खुद, क्योंकि कई लोग ऐसी टिप्पणी कर देते हैं जो कि बिल्कुल कड़वी होती है जब उनको चार्ट की बात करें तो। आइए, अगर मंगल चंद्रमा के नवमांश में है आपका, तो आपके स्वभाव में क्या परिवर्तन होगा, क्या असर होगा। जातक के अंदर सेकंड पार्ट ऑफ लाइफ में एकदम शांति, शांत रहने की इच्छा बनेगी और ऐसा व्यक्ति दूसरों के द्वारा आदरणीय हो जाता है, सम्मान प्राप्त करता है। अच्छा मकान, जलीय स्रोतों के आसपास, झरनों के आसपास रहना इस व्यक्ति को बहुत ही प्रिय लगता है, शांत प्रिय। और ऐसा व्यक्ति दूसरों की सहायता करने में भी अग्रगण्य रहता है, माने आगे रहता है। अगल अगर मंगल कर्क में नीच का होता है, याद रखिए, पर जब मंगल चंद्रमा से केंद्र में स्थित होता है, चंद्रमा से केंद्र में स्थित होता है, तो चंद्रमा का नीच भंग हो जाता है और ये परिणाम फलीभूत होते हैं चंद्रमा से केंद्र में मंगल। हालांकि याद रहे, चंद्रमा की राशि कर्क है और यहां मंगल नीच का है, परंतु यदि चंद्रमा केंद्र में है तब यह फल जो बताया गया है निश्चित ही फलीभूत होगा। मान लीजिए कर्क में मंगल बैठा हुआ है, ठीक, मेष में चंद्रमा हो या फिर तुला में चंद्रमा हो, केंद्र में कहीं पर भी बैठे हो तो ये फल जो है वो अवश्य में होता है। अगर मंगल कर्क में है तो। मंगल के नवांश मेष और वृश्चिक राशि, मंगल का नवांश है। आपकी जन्म कुंडली में नवांश चक्र के अंतर्गत यदि मंगल मंगल के नवांश में बैठा हो तो जातक अपने धर्म के लिए दृढ़ नहीं होता। जातक में अपने धर्म पर आरूढ़ता की कमी रहती है, बहुत जल्दी पिघल जाता है, किसी भी धर्म को अपनाने की इसके अंदर आदत हो जाती है, मतलब विजातीय धर्म को भी अपना सकता है। अच्छे व्यक्तियों को कष्ट देने की आदत होती है। अगर मंगल के नवमांश में मंगल है तो आपके नवमांश चक्र में, और ऐसी स्थिति में जातक विधर्मी कार्य कर सकता है, हत्या तक कर सकता है। तो अगर मंगल बुध के नवमांश में है तो इस व्यक्ति को लोगों का भरपूर प्यार मिलेगा, लोग इसका सम्मान करेंगे। निश्चित बात है कि वीर, साहसी, बातूनी, धर्म आचरण करने वाला जातक होगा। यह व्यक्ति दूसरों की परवाह करेगा, भले ही स्वयं कुछ ना खाए, लेकिन दूसरों को खिलाए बिना नहीं खाएगा। यह व्यक्ति भाग्यवान होगा। अगर मंगल बुध के नवमांश कन्या या मिथुन में बैठे हों आपके नवमांश कुंडली में। जीवन में व्यापारिक स्तर इनका ज्यादातर कायम रहता है व्यवसाय क्षेत्र से, और इस व्यक्ति को जीवन की सारी उपयोगिताएं, सुविधाएं प्राप्त होती हैं। इनके मित्र भी इनके साथ अच्छे जुड़ते हैं। मंगल यदि गुरु के नवमांश में हो जन्म कुंडली के अंतर्गत, गुरु का नवमांश कौन सा है? धनु और मीन राशि। धनु और मीन राशि में यदि आपके मंगल बैठे नवमांश में, तो जातक के अंदर साहस तो होगा ही, कहते बहादुर होगा वो, आग में कूदने की हिम्मत ऐसा जातक रखता है। और ये गलत बातों का विरोध करता है, गलत आदमियों का विरोध करता है, बेशक जान भले चली जाए, लेकिन ये झुकता नहीं है, धर्म आचरण करता है।
विभिन्न प्रकार के जो लोग हैं उनके साथ ये जुड़ करके अपनी बात, अपनी न्याय नीति की बात करेगा। तरह तरह के इस व्यक्ति को वाहन भी प्राप्त होते हैं, वाहनों का सुख भी मिलता है और इस व्यक्ति के शत्रु कम होते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई शत्रु नहीं होता, पर कम होते हैं, क्योंकि ये बात न्यायशुदा करेगा। अक्सर जज इत्यादि ऐसे लोग बन सकते हैं। मंगल नवमांश कुंडली में यदि धनु और मीन में बैठा होगा तो शुक्र का नवमांश वृष और तुला नवमांश चक्र में यदि शुक्र नवमांश में मंगल बैठे होंगे तो जातक मानसिक प्रसन्नता से युक्त रहेगा और जातक के अंदर धार्मिक प्रकृति भी होगी, थोड़ा सजने संवरने की, अपने घर को मेंटेन करने की, अपने बॉडी को मेंटेन करने की आदत होगी। इत्र, फुलेल, सुगंधी इत्यादि वस्तुओं से इसका लगाव होगा। अच्छी प्रकृति वाला होगा और अच्छा वक्ता होगा। एक प्रकार का ये शायर, लेखक हो सकता है। संगीत से बड़ी रुचि होगी इस व्यक्ति को। लोगों के प्रति प्रेम और स्नेह की बहुलता होती है और ये फेमस पर्सन होता है। नेम और फेम हम कह सकते हैं कि इस व्यक्ति को हासिल होंगे। मंगल अगर जन्म कुंडली में शनि के नवमांश जैसे मकर में और कुंभ में हो तो जातक का द्वितीय आयु का समय थोड़ा कुटिलता भरा होगा, कटुता भरा होगा, अन्याय प्रियता होगी। इतना परिवर्तन आ जाएगा दूसरी आयु में कि जातक बड़ा कपटी, धूर्त, अपने कार्य को बनाने के चक्कर में किसी का भी कार्य बिगाड़ सकता है। और इस व्यक्ति को इंफेक्शन बहुत जल्दी होता है, छूत के रोग बहुत जल्दी होते हैं। मंगल यदि मकर में और कुंभ में बैठे हो नवमांश चक्र के अंतर्गत तो ऐसी परिस्थितियां बन सकती हैं। रक्त विकार, blood pressure, high BP, sugar, कभी-कभी तो कैंसर जैसी स्थितियां भी उत्पन्न हो जाती हैं। बिजली से, लोहे से इनको खतरा होता है। सर्प, बिच्छू, जहरीले जानवरों से, सींग वाले जानवरों से भी इनको मृत्यु का कारण बन सकता है।
मंगल यदि शनि के नवमांश में बैठा होगा तो। राशि कुंडली में मंगल उच्च का होकर मित्र के नवमांश में स्थित हो तो जातक दूसरों से आदर और पद प्राप्त करता है, उच्च शिक्षा प्राप्त करता है। राशि कुंडली में अगर मंगल उच्च का बैठा है तो ये नवमांश से अलग की बात है। मंगल नवमांश में नीच के होने पर जातक को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां अवश्य देंगे, दुश्मन इस व्यक्ति को कष्ट देंगे और यश की हानि भी होगी। इसलिए नवमांश चक्र में मंगल की यह स्थिति जो आपके सामने वर्णित की, प्रायः आयु के द्वितीय और तृतीय भाग में जातकों को झेलनी पड़ सकती है। आपके जन्म कुंडली में नवमांश के किस राशि में मंगल बैठे हैं, आपको ये देखना है और फिर मैच करना है क्या ये आपके ऊपर लागू होता है। ये रहा मंगल का नवमांश, विभिन्न नवमांशों में फलादेश, बुध का विभिन्न नवमांशों में फलादेश। अगले वीडियो में देखिएगा कैसा है, ये भी बताइएगा कमेंट करके। फिलहाल विदा लेते हैं। छोटे-छोटे वीडियो में आपको इसी तरह से हम अपने विचार देते रहते हैं। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।